हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरी वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी तंदूरी रोटी बना रही हूँ तो उसमें छोटा छोटा सा प्याज और मिर्ची का पाउडर है सो, और थोड़ा सा नमक डाल के और इसमें थोड़ा रिफाइंड जो है उसको डाल के फिर इसको मैं आटा तैयार करके फिर इसको बना रही हूँ। और जब जल्दी से खाना बनानी होती है तो बहुत ही अच्छी होती है और आसानी भी होती है। तो अभी खाने का मन था बच्चे लोग को तो मैं बना रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा सब्ज़ी जो है रस वाली या बच्चे तो बिन सब्ज़ी के भी, बिना सब्ज़ी के भी खा लेते हैं। तो ये अभी मैं अभी बना रही हूँ पकौड़े और इसके लिए इसमें आलू को मैं कद्दूकस कर रही हूँ और आलू, प्याज और अदरक, प्याज और अदरक ये सारे को कद्दूकस कर लूँगी और अच्छे से इसको धो के फिर कद्दूकस करने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी मिर्ची पाउडर। अभी ये जो है अदरक है तो इसको भी अच्छे से मैं कद्दूकस कर लूँगी और इसमें बेसन डाल दूँगी, चार चम्मच बेसन इसमें लगेंगी और अच्छे से मिले हुए हैं सारे को। और फिर इसमें मिर्ची पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी हल्दी पाउडर और फिर नमक और थोड़ा सा सोडा ये डाल दी हूँ और फिर इसको अच्छे से चम्मच के सहारे मिला दी हूँ। और जब ये जो है पेन जो मैं मीशो से मंगाई थी, आज मैं पहली बार उसको यूज़, उस पर मैं बना रही हूँ। तो इसमें नमक मैं फिर थोड़ा सा और डाल दी हूँ और इसको अच्छे से मिला दी हूँ और इसको कम लौ में पकानी है तो ये जल्दी ही गर्म हो जाएँगे। तो इसमें हल्का हल्का मैं नाम मात्र ऑयल लगा रही हूँ, थोड़ा थोड़ा सा लगा देती हूँ, ऐसे भी हो जाएँगे लेकिन तो इसमें लगा के और फिर इसमें मैं डाल दूँगी पकौड़े। तो सभी जितने भी इसमें जो गोलाकार है उसमें मैं लगा दी हूँ और फिर इसमें चम्मच के सहारे मैं सब जितने भी हैं छेद उसमें भर दूँगी, जो गोला गोला है तो उसमें भर के और मैं पहले बार ही ट्राई कर रही हूँ। तो इस सब में भर के और फिर इसको मैं धीरे धीरे से फिर अच्छे से मैं न ज़्यादा न कम डाल रही हूँ और फिर ढक दूँगी और बहुत ही बहुत ही धीमे आँच में इसको मैं पकाऊँगी तो अंदर तक पकेंगी अच्छे से। और देखिए मैं अभी उल्टा रही हूँ इसको, ये अंदर से पक चुके हैं और बहुत ही अच्छे से उलट रहे हैं, थोड़ा भी इसमें दिक्कत नहीं हो रही है, जैसे चहल रही है और एकदम थोड़ा सा, थोड़ा भी इसमें नहीं लगी हुई है। तो अभी एक साइड में सब्ज़ी गर्म करने के लिए रख दी हूँ और मैं सब्ज़ी के साथ चावल खाऊँगी और अभी रोटी रखी हुई है तो भी मुझे चावल खाने का मन हो गया था, इसलिए चावल मैं बना ली थी और उसके बाद सब्ज़ी मैं गर्म करने के लिए रख दी हूँ और इसमें थोड़ा रस भी रख दी थी। तो अच्छे सब्ज़ी बने हैं। तो अभी मैं, मेरी बेटी इसको देख देगा, देख देगी, सॉरी तो तब तक मैं अपना खाना खा लेती हूँ। अब मैं खाना खा चुकी हूँ तो इसको मैं उलट देती हूँ और एक साइड जो पकी हुई है तो जो भी अच्छे से बन जाएँगे उसको निकाल के और फिर से जो बचे हुए हैं उसको मैं रख, डाल दूँगी इसमें। तो फिर मेरा जो बचा हुआ है वो भी जल्दी से बन जाएँगे और दो राउंड लगेंगे इसको बनने में और रखे हुए हैं थोड़े से। तो उसको मैं ट्राई करके देखूँगी जो कैसे बनी है। तो देखेंगे कि इसके अंदर तक पकी है या नहीं, क्योंकि मैं अभी बहुत बहुत कम इसको धीमे आँच में पका रही तो ये थोड़ा सा दो चार बन गए हैं, मैं इसको निकाल के देख रही हूँ। तो अच्छे से पके लगते हैं और अंदर तक ये अच्छे से बन गए हैं और इसमें कच्चा नहीं है अंदर और क्रिस्पी भी लग रही है थोड़ी सी। तो इसमें तो ऑयल भी नहीं दिए थे। तो जो भी जिसे भी गैस की प्रॉब्लम है उसके
हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे। तो अभी मैं घूम रही हूँ, सारा मेरा जितना भी काम था सुबह से हो गया है और मैं ये नए घर में जो है यहीं पे मैं अभी हूँ और कभी कभी इच्छा होती है कि कुछ इसमें काम कर दूँ, लेकिन इतना सामान रखा हुआ है और जो ठेकेदार जी है रोज़ ठगते हैं। आज भी बोले थे कि गेट लगा देंगे, लेकिन आए ही नहीं। और आपको कोई काम जो नया नया होता है तो बहुत एक्साइटेड मन होता है कि जल्दी से हो, लेकिन ये तो एक महीने पहले जो ढलाई हुई थी उसके बाद अभी तक कुछ भी काम नहीं हुआ। पर जो ढलाई हुई थी और जो उसमें प्लास्टिक लगी हुई थी तो उसको भी पूरा छुड़ाना बाकी है। तो ठेकेदार जी का लेबर है, उस उन्हीं को बोले थे कि छुड़ा देने के लिए, उनको अभी टाइम नहीं मिलती, बहुत सारा काम है उनको। और आज बोले थे आए तो वो भी नहीं आए हैं। और अभी नीचे जो भी काम हुआ था पहले तो उस सब का जितना भी पैसा था वो फीट के हिसाब से वो सब तो अब काम ख़त्म हो गया। और जितना भी अभी बची हुई है, बहुत सारा काम बची हुई है तो उसको हमें फिर से ऊपर से देनी होगी। तो अभी जो ये खिड़कियाँ हैं, ये आगे से बहुत ज़्यादा खिड़की हो गई है, पीछे है, बहुत बड़ा बड़ा है तो इसको बंद करवा देंगे। और जो अभी सीढ़ी घर, सीढ़ी पे घर बनानी है ऊपर, उसके बाद जो रेलिंग होती है उसको और ये ज़मीन जो जितना भी बाथरूम है उसको तैयार करना है, उसमें बहुत सारा काम होता है। और जो किचन है तो उसमें स्लैब भी नहीं बनी हुई है और ना अलमारी रूम में बनी हुई है, ये सब बाकी है अभी। और जो ज़मीन है यहाँ पे, अगर उसमें मैं प्लास्टर नहीं भी होगी तो ईंट को जो है उस पर घोल, मसाले वाला जो घोल होता है उसको दिलवा के और सही करवा लेंगे, नहीं तो चूहा बहुत ही तंग करेगा। और घर में रहना भी, डर भी होता है कि सांप ऊप, चूहे के बिल में सांप ऊप हो जाते हैं तो बहुत ही दिक्कत होती है। और नहाने में भी अभी दिक्कत हमें हो रही है, जल्दी से तैयार कर देते तो बहुत ही अच्छा होता, लेकिन सुनेंगे तब ही ना, सुनते नहीं जल्दी। वो अपने काम में व्यस्त हैं अभी और बहुत सारा काम उनको मिला हुआ है, ये गाँव में ही मिला हुआ है उनको काम। तो जाने वो कितने दिनों में करेंगे तो मैं अगली वीडियो में फिर आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।